Hyderabad Lok Sabha क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के अभ्यर्थी भाई भगवंत राव जी, असेंबली के अभ्यर्थी भाई Raja Singh जी, मंच पर आसीन संसद में मेरे सहयोगी रहे और आंध्र प्रदेश के प्रभारी भाई प्रकाश जावड़ेकर जी, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महामंत्री और आज दिन भर मेरे साथ प्रवास करते रहे भाई मुरलीधर राव जी, पार्टी के सभी वरिष्ठ नेतागण और Hyderabad की इस विशाल जनसभा में उपस्थित आदर योग्य मेरे बुजुर्गों, माताओं, बहनों और स्नेही भाइयों, सबसे पहले तो मैं विलंब से आने की क्षमा चाहती हूँ। <laughs> बात तो है, पुराने तीन घंटे से आप प्रतीक्षा कर रहे हैं, लेकिन मैं कहना चाहूंगी कि स्थितियां मेरे काबू में नहीं थी, मेरा कोई दोष नहीं था। आज मेरी चार सभाएं निर्धारित थी। मेदक में नरसापुर और वरंगल की सभा करके जब मैं हेलीपैड पर पहुंची तो सूचना मिली कि प्रधानमंत्री के दौरे के कारण मेरे हेलीकॉप्टर को उड़ने की अनुमति नहीं मिलेगी और इसलिए मुझे कार से सफर करना तय किया। और उसके बाद मैं छोटूपल की सभा करते हुए यहाँ पहुंची हूँ और भागते दौड़ते ये सभा पकड़ी है। लेकिन जिस जोशो खरोश से और जितनी बड़ी उपस्थिति में आप लोग खड़े हैं, मुझे पक्का विश्वास है कि भाई भगवंत राव जी की और मेरे भाई Raja Singh की फसल यहाँ पककर तैयार खड़ी है। अब तो केवल इस फसल को काटना बाकी है। तीस तारीख को जाइए मतदान केंद्र में, अपने इस बने हुए मन को इलेक्शन की वोटिंग मशीन में दर्ज करा दीजिए और दोनों को भारी बहुमत से यहाँ से जिता करके भेज। इस बार तेलंगाना आई हूं तो मन प्रसन्न है, क्योंकि वचन पूर्ति का आत्मसंतोष भी है और तेलंगाना निर्माण की प्रसन्नता भी है। भारतीय जनता पार्टी ने सार्वजनिक रूप से ये वचन दिया था कि अगर कांग्रेस की सरकार तेलंगाना बनाने का बिल लेकर आएगी तो हम अपना समर्थन देकर उसे पारित कराएंगे, और नहीं तो अगर हमारी सरकार आई तो हम सौ दिन में तेलंगाना का निर्माण करेंगे। हमने अपने उस वचन को निभाया और पूरा किया है।
उन्नीस सौ सत्तानवे में काकीनाडा में जो प्रस्ताव पारित किया था हमारी राज्य इकाई ने, दो हज़ार छह में भारतीय जनता पार्टी ने अपने राष्ट्रीय एजेंडा में उसे शामिल कर दिया था। तब से लेकर आज तक पिछले आठ वर्षों में कभी हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा। हमारा जो नेता तेलंगाना आया उसने इस बात को दोहराया। राजनाथ सिंह जी आए तो उन्होंने यही बात कही, नितिन गडकरी आए तो उन्होंने यही बात कही, आडवाणी जी रथ यात्रा लेकर आए तो उन्होंने भी यही बात कही। जितनी सभाएं मैंने करी महबूब नगर में, करीमनगर में, वरंगल में, वहां मैंने ये बात कही। और सबसे ज्यादा जब हमारे प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरेंद्र भाई मोदी Hyderabad आए थे तो उन्होंने जय तेलंगाना और जय सीमांध्रा का नारा लगाकर अपनी ओर से यह उद्घोषणा कर दी थी कि हम तेलंगाना का निर्माण भी करेंगे और सीमांध्र के साथ न्याय भी करेंगे। आज उस वचन को हमने पूरा किया। लेकिन मित्रों, कांग्रेस तेलंगाना निर्माण का श्रेय लेना चाहती है। मैं आज इस मंच से कहना चाहती हूं कि कांग्रेस का नेतृत्व दो खेमों में बटा हुआ था। वो तेलंगाना निर्माण नहीं करना चाहते थे, वो दोनों हाथों में लड्डू रखना चाहते थे। वो तेलंगाना के सांसदों को बुलाकर कहते थे हम बिल लाएंगे, पेश करेंगे और उसको पारित भी करवाएंगे, पर आंध्र के लोगों को कहते थे घबराना मत, हम बिल को केवल पेश करेंगे, पारित नहीं करवाएंगे। हमने उनके इस षड्यंत्र को भांप लिया था, उनकी इस चाल को पहचान लिया था और इसीलिए प्रमुख प्रतिपक्षी दल के नाते हमने कहा बिल लाइए, हम अपना समर्थन देकर बिल को पारित करवाएंगे। और हमने बिल को पारित करवा करके तेलंगाना निर्माण का सपना साकार करने का काम किया। आज इस मंच से मैं कहना चाहती हूँ कि कांग्रेस तेलंगाना निर्माण के लिए श्रेय के अधिकारिणी नहीं हो सकती, लेकिन तेलंगाना के निर्माण में जो विलंब हुआ उसके लिए जो ग्यारह सौ बच्चों ने आत्मदाह किया है उसके लिए वो जिम्मेदार जरूर हो सकती है। आपने सुना होगा संसद में भी मुझे और बाहर भी मैंने आत्मदाह करने वाले बच्चों से कहा था, तेलंगाना कोसम बलिदानम वद्दू, तेलंगाना चूड़दानकी व्रतकाली व्रतकाली। तेलंगाना को बनाने के लिए मरो मत, तेलंगाना को देखने के लिए जीवित रहो। लेकिन जितना विलंब होता रहा उसके कारण भावावेश में आके वो सिलसिला जारी रहा और अंततः ग्यारह सौ बच्चे आत्मदाह करके चले गए। आज वो नहीं है इस तेलंगाना को देखने के लिए, उनके माँ बाप कलप रहे हैं, उसकी जिम्मेदारी कांग्रेस जरूर है। लेकिन आज मैं कहने आई हूं कि तेलंगाना का निर्माण तो हो गया, अब हमारा अब हमारी प्राथमिकता तेलंगाना और सीमांध्र दोनों का विकास करने की है। हम टी आर एस के नेताओं की उस भाषा से सहमत नहीं है कि हम Hyderabad से लोगों को निकाल देंगे। हम उस बात से सहमत नहीं है कि हम सीमांध्र के लोगों को प्यासा रखेंगे और केवल तेलंगाना के लोगों को पानी पिलाएंगे। ये बात एक गैर जिम्मेदार नेता कर सकता है, भारतीय जनता पार्टी जैसे जिम्मेदार पार्टी ये बात नहीं कर सकती। हम तो ये कहते हैं कि कृष्णा और गोदावरी में जो पानी व्यर्थ जा रहा है समुद्र में, हम उसको रोकेंगे और तेलंगाना की भी प्यास बुझाएंगे और सीमांध्र की भी प्यास बुझाएंगे और जो Hyderabad में रह रहा है हर एक को सुरक्षित यहाँ जीने का अधिकार देंगे। वो भारत के नागरिक हैं और जहां चाहे वहां रह सकते हैं, इसलिए तेलंगाना में भी वो पूरी सुरक्षा से रह सकेंगे। ये आश्वासन मैं देने के लिए आपके बीच में आज आई हूं। जहां तक तेलंगाना के विकास का सवाल है, पोतना, सोमनाथ और दशरथी जैसे कवियों की ये भूमि है। दशरथी जैसे कवि ने कहा, कोटि रत्नाला वीणा, एक करोड़ लोगों के रत्नों की माला है ये प्रदेश। आज इस प्रदेश का विकास करने के लिए हम लोगों ने चारों तरफ से अध्ययन करके ये तय किया है कि प्राणहित प्रोजेक्ट को हम नेशनल प्रोजेक्ट बनाकर रखेंगे, जिससे साढ़े बारह लाख एकड़ भूमि को हम सिंचित करने का काम करेंगे। नक्काला दंदी नंदी जैसे प्रोजेक्ट्स को हम कंप्लीट करेंगे, एस एल बी सी जैसे प्रोजेक्ट्स को हम कंप्लीट करेंगे और यहाँ पानी पिलाने का काम करेंगे। नालगोंडा डिस्ट्रिक्ट जैसे जगह में जहाँ फ्लोराइड पानी के कारण लोग अपाहिज हो रहे हैं पी करके, वहां शुद्ध पानी का पीने का प्रबंध करेंगे। लेकिन आज मैं कहने आई हूं आपको कि देश में परिवर्तन की लहर चल रही है, एक ऐसी लहर जो इस सरकार को उखाड़ फेंकना चाहती है, केंद्र से भी उखाड़ फेंकना चाहती है और आंध्र और तेलंगाना से भी उखाड़ फेंकना चाहती है। क्यों? क्योंकि दस सालों में इस कांग्रेस ने हिंदुस्तान के लोगों को इतना त्रस्त किया है, इतना तंग किया है कि लोग इस सरकार को एक दिन भी अब देखना नहीं चाहते। लोकतंत्र में जवाबदेही का सिद्धांत सबसे बड़ा सिद्धांत होता है और जवाबदेही का मतलब है एक बार वायदा करके वोट मांगो तो अगली बार वायदों का हिसाब देकर वोट मांगो। आज जब मैं कांग्रेस का हिसाब देखती हूँ, इनका बही खाता खोलती हूँ, तो मुझे इबारत क्या पढ़ने को मिलती है?
Number एक पे दिखती है महंगाई की मार, नंबर दो पर घोर भ्रष्टाचार, नंबर तीन पर घोटालों की भरमार, नंबर चार पर किसानों का हाहाकार, नंबर पांच पर बंद उद्योग और बंद व्यापार, नंबर छह पर पाकिस्तानी सैनिकों का सीमा पर अत्याचार और नंबर सात पर दिन रात महिलाओं के साथ होता दुराचार। ऐसी है ये कांग्रेस की सरकार। इसे उखाड़ फेंकने का समय आया है मित्रों, इसे तीस तारीख को अपनी वोट से उखाड़ फेंको। ये लोकतंत्र की खूबसूरती है। मशीन का बटन जो तीस तारीख को मतदान केंद्र में आपको दिखाई देगा, अगर उसमें सही निशान पर बटन दब जाए तो ये सरकार उखाड़ कर फेंकी जा सकती है। ये मेरी बहनें बैठी, महंगाई की पहली मार इनकी रसोई पर पड़ती है। पति की आमदनी में एक रुपए की बढ़ोतरी नहीं होती, इनकी रसोई का बजट हर महीने सौ रुपया बढ़ जाता है। आटा, दाल, चावल, चीनी, तेल, नमक, आलू, प्याज, सबके दाम आसमान छू रहे हैं। अगर कभी माथे पे शिकन डाल के पति को कह दे कि जब आपकी तनख्वाह में अब इतनी आमदनी में गुजारा नहीं होता, तो कोई दो शब्द सहानुभूति के सुनने को नहीं मिलते। क्या सुनने को मिलता है कि चलता है चला, गुजारा नहीं चलता मत चला, आप ढाका डाल के तो लाने से रहा। कैसे चलाए घर? एक तरीका जानती है और वो अपनाती है, दे दाल में पानी, दे दाल में पानी, दे दाल में पानी। और पानी डाल डाल के इसके पति देव की दाल पतली होती जाती है। एक दिन जब बच्चों को परोसती है तो चम्मच मार के कहते हैं, माँ ये दाल है या दाल का सूप? तो माथे पे हाथ रख के कहती है, बेटा जो कुछ है यही खा ले, अगर ये निगोड़ी कांग्रेस की सरकार वापस आ गई तो दाल का पानी भी नसीब नहीं होगा। और जब हम संसद में प्रश्न करते हैं कि महंगाई इतनी बढ़ रही है, इसे रोकते क्यों नहीं, तो जवाब आता है महंगाई इसलिए बढ़ रही है क्योंकि गरीबों ने खाना खाना ज्यादा शुरू कर दिया। और कभी जवाब आता है कि महंगाई इसलिए बढ़ रही है कि हमने किसानों को दाम देना ज्यादा शुरू कर दिया। नहीं मित्रों, ये महंगाई इसलिए नहीं बढ़ रही कि गरीब खाना ज्यादा खा रहा है या किसान को दाम ज्यादा मिल रहा है। ये महंगाई इसलिए बढ़ रही है कि ये सरकार आकंठ भ्रष्टाचार में डूबी हुई है और जिस सरकार के मंत्री दोनों हाथों से लूट रहे हों और अपनी जेबें भर रहे हों, वो सरकार जनता की जेब खाली करके ही रहती है। और वही हो रहा है कि वो हाथ जिसके लिए नारा लगाया था कि ये हाथ आम आदमी के साथ, वो हाथ कभी आम आदमी को दिखाई नहीं देता, कभी वो हाथ उनका कंधा सहलाने नहीं आता, कभी वो हाथ उनका सिर दबाने नहीं आता। जब भी वो हाथ आता है उनकी जेब से डाका डालने आता है, उनकी जेब से पैसा निकालने आता है। जहां तक भ्रष्टाचार का सवाल, मैं तो नेता प्रतिपक्ष थी, स्वयं देखती थी संसद के हर सत्र के अंतराल में, हर सत्र के अंतराल में एक नया घोटाला उजागर होता था। पहले उजागर हुआ टू जी का घोटाला, फिर उजागर हुआ सी डब्ल्यू जी का घोटाला, फिर उजागर हुआ कोलगेट का कोयला आवंटन का घोटाला, और दूसरे घोटाले ने पहले का रिकॉर्ड तोड़ा, तीसरे घोटाले ने दूसरे का रिकॉर्ड तोड़ा। टू जी में एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ गया तो कोयला आवंटन में एक लाख छियासी हजार करोड़ गया, और पहले सी डब्ल्यू जी में सत्तर हजार करोड़ गया। साढ़े चार चार लाख करोड़ रुपया जो राजस्व का घाटा कर जाएगा वो कहीं से तो वसूला जाएगा, और वो डाका आपकी जेब पर डला और आपकी जेब से निकाला गया। केवल महंगाई और भ्रष्टाचार नहीं, मैंने कहा था पाकिस्तानी सैनिकों का सीमा पर अत्याचार, आपने देखा होगा वो दृश्य कि पाकिस्तानी सैनिक सीमा में अतिक्रमण करके आए, हमारे जवानों को केवल मार कर नहीं गए, उनके सर काट कर अपने साथ ले गए और एक बांस के ऊपर उनको घुमाते फिरे, और इस निकम्मी सरकार ने सर कटा शव उस शहीद के परिजन को सौंपा था। मैं गई थी कोसी में शहीद हेमराज के घर, उसकी पत्नी बिलख रही थी और उसने मुझसे कहा, दीदी जब वो फौज में गए थे तो कहीं ना कहीं मन में ये बात तो थी कि शायद किसी दिन देश पर शहीद हो जाए, लेकिन मन ये कभी स्वीकार नहीं करता था कि मरने के बाद भी उनके अंतिम दर्शन नहीं कर पाऊंगी। जब मैंने कफन उघाड़ा तो केवल धड़ ही धड़ था, उनका सर मुझे दिखने को नहीं मिला, उनका मुंह मुझे देखने को नहीं मिला। और इस सरकार ने कोई मंत्री उनके दाह संस्कार में भी नहीं भेजा, ये कह कहकर वो बिलख रही थी, कलप रही थी। वो मुझे कह रहे हैं कि पांच मिनट बाकी है, अगर पांच मिनट बाकी है तो थोड़ी लोकल बात तो कर लूं। तो क्या सब जगह घूमते आई तो कहीं टी आर एस से मुकाबला, कहीं कांग्रेस से मुकाबला, लेकिन ये तो जैसे एम I am का गढ़ बन गया। कितने वर्षों से एम I am के लोग यहां से जीतते चले आ रहे हैं। मैं पूछना चाहती हूं कि वो लोग जो जीतते हैं वो भारत माता के दूध में दरार डालकर जीतते हैं, भारत माता के दो बेटों पे खाई डालकर जीतते हैं। मैं आज कहने आई हूं Hyderabad के लोगों को, Hyderabad के मतदाताओं, इस बार इस ट्रेंड को बदल डालो। हमने वो स्पीचेस सुनी है, उन भाषणों को सुनकर एक हिंदुस्तानी के नाते माथा शर्म से झुकता है कि क्या ऐसी बातें हिंदुस्तान की सरजमी पर कही जाती हैं और ऐसी बातें कहने वाले सरेआम दनदनाते हुए घूम सकते हैं। मैंने आपसे कहा था कि मशीन के बटन में बहुत बड़ी ताकत है। आज ऐसी संस्कृति के लोग हमने दिए हैं, Raja Singh और भगवंत राव जी, जो संस्कृति ये मानती है कि एक हिंदू अच्छा हिंदू रहे, एक मुसलमान अच्छा मुसलमान, और दोनों अपने अपने पंथ के मुताबिक अपने अपने मजहब के अनुसार इबादत और पूजा अर्चना करते हुए एक दूसरे के धर्म का सम्मान करें, ये हमारे लिए धर्मनिरपेक्षता है। Hyderabad वालों, आज उस संस्कृति के लोग यहाँ खड़े हैं। इस नई संस्कृति की नींव डालो, ये मौका बार बार नहीं आएगा। बहुत वर्षों से आप भोगते चले आ रहे हो, झेलते चले आ रहे हो, लेकिन इस बार भगवंत राव और Raja Singh को जिताकर वो नई संस्कृति Hyderabad में लेकर आओ, जहां भारत माता के दोनों बेटे, दोनों लाल इकट्ठे होकर के Hyderabad का विकास करने में लगे और जो खाई डाल करके, दरार डाल करके, एक दूसरे के प्रति नफरत फैला करके इस देश की राजनीति की जा रही है, वो ना हो। ये चुनाव साधारण चुनाव नहीं है, ये वतन की मुरव्वत का चुनाव है, ये देश की मोहब्बत का चुनाव है। और मैं कहना चाहूंगी, ये चुनाव है ही नहीं, ये राष्ट्र की आराधना का पर्व है। हमने भाई नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार अधिकृत रूप से घोषित किया। नरेंद्र मोदी जी की क्षमता, नेतृत्व क्षमता और हमारे सारे भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की लोकप्रियता और कांग्रेस की जन विरोधी नीतियों के प्रति लोगों का गुस्सा, ये तीनों चीजें मिलकर आज इस देश में एक परिवर्तन का वातावरण बना रही है। भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वातावरण बना रही है। देश में परिवर्तन की लहर चल रही है, उससे चूकना मत। बहुत बार आंध्र अलग से फैसला करता है, लेकिन मैं कहना चाहूंगी कि दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाकर और यहाँ आंध्र और तेलंगाना में बीजेपी और टीडीपी की मिलीजुली सरकार बनाकर जो विकास के कलम कमल भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री अपने अपने राज्यों में खिला रहे हैं, चाहे वो गुजरात है, चाहे वो मध्य प्रदेश है, चाहे वो छत्तीसगढ़ है, चाहे वो राजस्थान है और चाहे वो छोटा सा गोवा है, आप जाकर देखिए किस तरह से विकास की गंगा बह रही है। उसी विकास की गंगा के भागीदार बनिए दिल्ली में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाइए और भाई भगवंत राव को यहाँ से संसद में भेजने का काम करिए और भाई raja Singh को यहाँ से जिताकर बीजेपी टीडीपी की मिली जुली सरकार कायम करने का काम करिए। मैं ये निवेदन करने आपके बीच आई थी। मैंने कहा था भागते दौड़ते मैंने सभा पकड़ी है, भागते दौड़ते इसको खत्म कर रही हूँ, लेकिन मेरी बात को याद रखना, ये मन जो मुझे बना हुआ आज यहाँ दिखाई दे रहा है, आपको कहना चाहती हूँ, आखिरी दिन गिनती इस मन की नहीं मत की होगी। इसलिए इस बने हुए मन को मतदान केंद्र तक जरूर ले जाना। गर्मी भीषण पड़ रही है, उस दिन भी होगी, लेकिन बिना गर्मी की परवाह किए, बिना धूप धक्कड़ की परवाह किए, घंटों लाइन लगानी पड़े तो लाइन लगाकर अंदर चले जाना, कमल का बटन दबा देना, भगवंत राव और raja Singh को जिता देना और अपने भाग्य लिखने के लिए अपनी इबारत स्वयं लिख देना। इस देश का मानस आज मांग रहा है जिस बात को, उसी गंगा में तुम भी मिल जाना, उसमें शामिल हो जाना और दिल्ली में भी भाजपा की सरकार बना देना, यहाँ भी टीडीपी बीजेपी की मिली जुली सरकार बना देना, वहां भी विकास की गंगा बहेगी और यहाँ भी विकास की गंगा बहेगी। ये विश्वास देकर आपसे विदा लेना चाहती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
धन्यवाद सुषमा जी, जो कि इस भाग्यनगर महागर्जना में पधार कर आपका अमूल्य समय देकर इस।